नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। इन दिनों बिजनौर की शादी चर्चा में बनी हुई है। दरअसल यहां की रहने वाली 21 साल की अमरीना सनातन धर्म से इतनी प्रभावित हुई कि उसने सनातन धर्म अपनाया और अगस्त्य मुनि आश्रम के मंदिर में पप्पू कोरी नाम के युवक से हिंदू रीति रिवाज से शादी भी की। अमरीना ने मुस्लिम धर्म का त्याग किया और वो अब राधिका बन गई है। अमरीना अपनी शादी से बेहद खुश है। शादी के बाद उसने कहा कि अब उसे तीन तलाक का डर भी नहीं है। हालांकि कुछ लोगों को इस रिश्ते से परेशानी हो रही है, इसीलिए वो घर वापस नहीं जाएगी और अपने पति के साथ ही रहेगी। इस शादी को Bareilly के अगस्त्य मुनि आश्रम के आचार्य पंडित के के शंखधारा ने हिंदू रीति रिवाज से करवाई है। इससे पहले गंगा जल से पहले शुद्धिकरण करवाया गया और फिर रामपुर के शाहबाद निवासी पप्पू कोरी से अमरीना उर्फ राधिका की शादी करवाई। इससे पहले भी पंडित शंखधारा चौसठ मुस्लिम लड़कियों की शादी हिंदू लड़कों से करवा चुके हैं। ऐसा करने की वजह से उन्हें लगातार धमकियां भी मिल रही हैं। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लड़कियां विश्वास की वजह से हिंदू धर्म अपनाना चाह रही हैं। अमरीना की पप्पू से मुलाकात की कहानी भी बेहद दिलचस्प है। दरअसल साल 2020 में उसके मोबाइल में एक मिस कॉल आया। उसने कॉल बैक किया तो उसकी बात पप्पू से हुई, जिसने कहा कि गलती से उसे फोन लग गया है। लेकिन बात यहाँ खत्म नहीं हुई, बल्कि शुरू हुई। बातचीत का सिलसिला बढ़ता गया, दोस्ती हुई, प्यार हुआ और उसके बाद दोनों ने शादी का फैसला किया। राधिका तीन तलाक से बहुत ज्यादा डरी हुई थी। दरअसल राधिका के पड़ोस में ही रहने वाली एक लड़की की शादी पाँच साल पहले हुई थी, लेकिन निकाह के पाँच साल बाद तीन तलाक देकर उसे घर से बेघर कर दिया गया। लेकिन पप्पू से शादी के बाद राधिका बहुत खुश है। राधिका कहती है अब वो तीन तलाक से भी बच गई है। इस खबर पर आपकी क्या राय है जरूर बताइए। जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।